नमस्कार, मैं हूं rajmohan tiwari और आप जुड़ चुके हैं Live Bihar के साथ। बिहार में चुनाव से पहले सबसे ज़्यादा हल्ला बेरोजगारों के लिए मचता है, उनको नौकरी देने के लिए मचता है। लेकिन जैसे ही चुनाव संपन्न होते हैं, किस प्रकार से उन्हें ठगने की सरकार कोशिश करती है, उसका अनुमान भी शायद आप नहीं लगा सकते हैं। ऐसा ही कुछ ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं city manager के अभ्यर्थी। 2020 मई की ये बहाली थी, बाईस सौ रुपये देके इन्होंने आवेदन किया था और उसके बाद से तमाम प्रक्रियाएं संपन्न कर लेने के बाद अब खबरें ये चलती हैं कि शायद अधिसूचना ही रद्द कर दी जाएगी। क्या कुछ पूरा मामला है, इन्हीं से जानेंगे। हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम स्तुति कुमारी है और हम लोगों ने City Manager पोस्ट के एक पोस्ट के लिए बीसीईसी द्वारा जो नोटिफिकेशन निकाला गया था उसमें बाईस सौ रुपये शुल्क देकर फॉर्म भरा था।
कब?
मई महीने में, पिछले 2020 में मई महीने में हम लोगों ने ये फॉर्म भरा था और 9 दिसंबर 2020 में इसकी परीक्षा हुई थी। उसके बाद इसका रिज़ल्ट प्रकाशित हुआ 25 जनवरी 2021 को और जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 9 फरवरी से 11 फरवरी 2021 को करा लिया गया था। उसके बाद से फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए अभी तक सात महीने हो गए हैं, हम लोग अभी तक उसका इंतज़ार कर रहे हैं। और भर्ती प्रक्रिया की तो प्रोसीडिंग्स क्या है इसके विषय में तो कहीं चर्चा ही नहीं होती है, यानी कहीं कोई नोटिफिकेशन या कोई नोटिस हम लोगों को नहीं दिया जाता है।
फरवरी में आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए आप लोग इंतजार कर रहे हैं।
जी।
इसके लिए आप लोगों ने विभाग से भी संपर्क किया होगा, क्या कुछ सूचना मिला?
जी, हम लोगों ने विभाग से संपर्क किया था तो विभाग द्वारा ये मीन्स आंसर किया गया कि शायद अधिसूचना रद्द कर दी जाएगी, ऐसा एजम्पशंस उन लोगों के द्वारा किया गया था।
हम्म। ऐसी खबरें आई आप लोगों को,
ऐसी खबरें आई कि अधिसूचना रद्द करने की बात कही गई थी।
या फिर उसको अनिश्चित काल के लिए लंबित रखने की भी बात सुनने को
हाँ, ये भी हो सकता है कि उसे अनिश्चित काल के लिए लंबित किया जाए किया जाए, लेकिन इसके लिए कोई नोटिस हम लोगों को नहीं दिया गया है।
ये क्यों, मतलब अनिश्चित काल के लिए लंबित करना या अधिसूचना रद्द करने की तैयारी की जो खबरें आई, ये क्यों आ रही हैं और इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं? आप लोग
जी, इसका इसका आंसर तो विभाग ही दे सकता है, इसका आंसर तो हम लोगों के पास नहीं है। हम लोग तो स्टूडेंट हैं, एस्पिरे एस्पिरेंट हैं, हम लोग तो सिर्फ उनसे आंसर जानने के।
डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप लोग से एनओसी भी मांगा गया था, तो एनओसी देने के लिए आप लोग को जॉब जो पहले आप कर रहे होंगे तो आपको छोड़ना होता है।
जी। जी।
कई कितने ही ऐसे अभ्यर्थी होंगे जिन्होंने जॉब छोड़कर एनओसी दिया होगा, तो ऐसे में उन लोगों के साथ क्या समस्याएं खड़ी अब हो गई हैं?
जी, जॉब जैसे जो लोग पिछले जॉब कर रहे थे उन लोगों से एनओसी मांगा गया था, तो उन्हें जॉब छोड़ के एनओसी देना पड़ता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो उनके साथ समस्या ये आ गई कि वो लोगों का पिछला जॉब भी छूट गया और ये जॉब तो अभी विलंब है ही और आगे पता नहीं इसमें कितना विलंब होगा। तो बच्चे इसका ही इंतज़ार कर रहे हैं और जवाब चाहते हैं कि हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि इस थोड़ा भर्ती प्रक्रिया को जल्दी से जल्दी किया जाए।
नगर विकास एवं आवास विभाग की ये बहाली है एक सौ तिरसठ पदों की। ये उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद जी के अभी अधीन है ये मंत्रालय, ऐसे में आप लोग उनसे भी क्या मिले थे?
जी, हम लोग मिले थे, वो हमें आश्वासन दिए कि मैं देख रहा हूँ इसको।
कब मिले थे?
पिछला मंगलवार को मिले थे।
इसी
नहीं, पिछला मंगलवार को, दो पंद्रह दिन हो गए हैं।
मतलब कितने दिन हो गए होंगे? पंद्रह दिन हो, अभी तक कोई ऐसी सूचना इस संबंध में?
नहीं, अभी तक तो कुछ सूचना नहीं प्राप्त हुई है।
अब आप लोग को क्या लग रहा है, आखिर ये मैटर जाकर फंसा कहाँ है?
ये तो मुझे पता नहीं, ये तो बड़े लोग के बात की बात है, मुझे पता नहीं। मुझ मेरा तो काम है एग्ज़ाम देना और एग्ज़ाम निकालना।
आपने एग्ज़ाम दिया, आपने एग्ज़ाम निकाला, इंतज़ार फाइनल मेरिट लिस्ट का है, सात महीने से आप लोग इसके इंतज़ार में बैठे हैं, कोई सूचना आप लोगों को विभाग की तरफ से नहीं मिल रही है।
हाँ। नहीं, कोई सूचना नहीं मिल रही है। अब मिल जाती तो ठीक रहता, हम लोग का भविष्य का बात है, हम लोग बिहार के भविष्य हैं।
आप लोग जाते हैं विभाग में तो क्या कुछ सुनने को मिल रहा है?
वो कुछ बोलते नहीं हैं, वो बोलते हैं बस पेंडिंग है, देख लेंगे, पेंडिंग है। इस तरह से कैसे चलेगा? हम पहले मैं जॉब में था और जब से एन ओ सी दिया हुआ हूँ तो जॉब से निकल गया।
हम्म,
मैं घर में अकेला कमाने वाला हूँ, बताइए मेरा घर कैसे चल रहा होगा, कितना संघर्षफुल अभी मेरा घर चल रहा होगा।
हम्म। सात महीने से आप बेरोजगार इसके मतलब बैठे हुए हैं, और वो भी केवल एक विभाग की लापरवाही के कारण।
जी, हम लोग जॉब करते हैं, जॉब के साथ पढ़ाई भी करते हैं। बताइए ये तो ओलंपिक में मेडल लाने से भी बड़ी बात है।
बड़ा सवाल खड़ा होता है कि जब अभी आपको जॉब देनी ही नहीं थी या फाइनल मेरिट लिस्ट जारी ही नहीं करनी थी तो तुरंत एनओसी मांगने का क्या कारण, आप लोग को क्या लगता है?
सबसे बड़ा यही मुद्दा है कि हम लोगों से एनओसी मांगा गया। और सबसे बड़ी बात है कि हम लोग मेंटली भी डिस्टर्ब है और फिजिकली भी डिस्टर्ब है।
हम्म,
आयोग भी जा रहा है, बीसीसी भी जा रहा है, मंत्री के पास भी जा रहा है और कोई भी संतोषजनक हम लोगों का इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है। एक सिंगल इन्फॉर्मेशन भी डाल दिया जाता साइट पर तो हम लोग निश्चिंत हो जाता है कि कम से कम ये एक महीने बाद, दो महीने बाद या छः महीने बाद हम लोगों को कुछ तो मिलेगा, लेकिन वैसा कुछ नहीं हो रहा है हम लोगों के साथ।
हम्म।
बहुत बहुत ज़्यादा हम लोग डिस्टर्ब चल रहा है।
तो अधिसूचना रद्द करने की जो खबरें मिली वो कहाँ से मिली आप लोगों को?
वो कुछ स्टूडेंट गए थे विभाग, वहाँ अधिकारियों से बात किया किए वो लोग, और वो लोग बोल रहे हैं कि आप लोग दूसरा जॉब ढूंढ लीजिए। और दो तीन बार वो लोग विजिट किए तो बोलता है कि ये अधिसूचना रद्द कर दी जाएगी, आप लोग घर पर रहिए, नोटिफिकेशन में आ जाएगा। इससे और स्टूडेंट बौखला गए हैं। वो बोले कि हम लोग एग्जाम दिए, रिजल्ट क्लियर किए और उसके बाद सब चीज़ रद्द हो जाएगा तो हम लोग कहाँ के रहेंगे। एनओसी भी हम लोग प्रोवाइड कर दिए हैं।
कितने अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हुए और कितनों का अभी लंबित है मामला?
इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कम से कम 900 स्टूडेंट का हुआ है, जिसमें एक पोस्ट है।
हम्म।
ये भी खबर आ रही थी कि कुछ सीट बढ़ाया जा रहा है या कुछ हो रहा है, वो कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दिया जा रहा है, कुछ बताया नहीं जा रहा है, ना विभाग से, ना आयोग से, ना अधिकारियों से, और मंत्री स्तर से भी हम लोग मिले थे, उनसे भी कोई हम लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं मिला।
वो क्या डिमांड करती हैं आप कि क्या करे सरकार और क्या करे विभाग?
सर, हम लोगों का बस यही डिमांड है कि हम लोगों को जल्द से जल्द पद पर बहाली दी जाए ताकि हम लोग सरकार के साथ मिलकर काम कर सकें। हम लोग काम करना चाहते हैं। यदि बेरोज़गारी बनी रहेगी तो एक परिवार के साथ कई लोग जुड़े होते हैं, तो एक आदमी बेरोज़गार नहीं होता, उसके साथ उसका पूरा परिवार बेरोज़गार होता है जो उस पर डिपेंडेंट है। और हम लोग सर कार्यशील जनसंख्या हैं, तो हम पर डिपेंडेंसी मेरे परिवार की, माता पिता की, घर में जो छोटे बच्चों बच्चे हैं उनकी भी बढ़ जाती है। तो सबकी ज़िम्मेदारी उसके शिक्षा की, पोषण की, अन्य चीज़ों की भी ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है। तो सरकार से यही अपील है कि कम से कम हम लोगों को रोज़गार दिया जाए ताकि हमारे परिवार का पोषण हो सके, भरण पोषण हो सके और वो विकास कर सके।
बिहार में किस प्रकार से अभ्यर्थियों को ठगा जाता है, कई ऐसे मामले लगातार सामने आए हैं। लगातार Live Bihar उनकी आवाज़ बनता रहा है और उठाता रहा है। City Manager के एक पदों की अगर बात करें तो 2020 मई की ये बहाली थी और उसके बाद से सब प्रक्रियाएं फरवरी 2021 में संपन्न कर ली गई, लेकिन तकरीबन सात महीने बीत गए, फाइनल मेरिट लिस्ट का इंतजार ये अभ्यर्थी कर रहे हैं। लेकिन जब खबरें ऐसी आने लगे कि अधिसूचना ही रद्द हो सकती है, आप लोग जाकर दूसरा जॉब की तैयारी करिए, जब विभाग और आयोग इस प्रकार की बातें करने लगे तो सोचिए कि अभ्यर्थियों के मन में किस प्रकार का अभी मानसिक तनाव उत्पन्न होगा, क्या करेंगे वो, क्योंकि कई ऐसे अभ्यर्थी City Manager के पोस्ट के लिए थे जो अपनी जॉब छोड़कर, जिन्होंने एनओसी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में दिया था, तकरीबन सात महीने से बेरोजगार बैठे हैं और अब आयोग के पास यानी विभाग के पास जाते हैं तो विभाग क्या कहता है कि दूसरे नौकरी की तैयारी कीजिए, जॉब का तलाश करना शुरू कीजिए। अब बताइए कि बाईस सौ रुपये देकर, बाईस सौ रुपये देकर कोई आवेदन भरता है City Manager के पोस्ट के लिए और अब डेढ़ साल बाद उसको जाकर सारी प्रक्रिया खत्म होने के बाद अगर इस प्रकार का कोई जवाब विभाग के तरफ से या बोर्ड के तरफ से मिलता है तो वो क्या करेगा आगे? बिहार के युवा, बिहार के ये नौजवान जो बेरोजगार हैं, वो सवाल क्यों ना उठाएं सरकार पर, क्यों ना उठाएं विभाग कर, विभाग पर। उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद जी के अधीन है नगर विकास एवं आवास विभाग मंत्रालय, वहां भी मुलाकात किया पर कोई अभी तक संतोषजनक जवाब उधर से भी इन्हें नहीं मिला है। जवाब की तलाश में ये कई बार कई जगहों पर गए, कई नेताओं से इन्होंने मुलाकात की, लेकिन अभी तक इनको कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिल रहा है। जवाब सरकार को ही देना है, विभाग को ही देना है, लेकिन कोई भी अगर समस्या उत्पन्न होती है अभ्यर्थियों के सामने तो उसको जवाब देकर संतुष्ट करने का काम विभाग की तरफ से या फिर सरकार की तरफ से किया जाना चाहिए। इनकी जो मांगे हैं निश्चित तौर पर जायज़ है। सरकार को चाहिए कि वो सुने कि आखिर ये चाहते क्या है। वो बस आपसे एक संतोषजनक जवाब चाहते हैं कि नियुक्ति इनकी कब तक हो जाएगी, इस पर कोई जवाब दे दीजिए। लेकिन फिलहाल इन्हें जवाब मिलता नजर नहीं आ रहा है। बिहार सरकार पर बेरोजगारों को ठगने का आरोप पहले से ही लगता रहा है और अब एक बार फिर ये जो बातें हैं वो सच भी साबित होने लगती है जब इस प्रकार से बिहार में कारनामों को अंजाम दिया जाता है। अब देखते हैं इस मैटर पर आगे क्या कुछ होता है, विभाग क्या जवाब देता है और सरकार क्या इसे संज्ञान में लेती है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।